हाय दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपके अपने Sachin M T R YouTube channel में। तो दोस्तों, आज आपके सामने है 2023 की new launch Bajaj Pulsar P 150। दोस्तों, इस बाइक की आज आपको सारी जानकारी इस video में मिल जाएगी। क्या इसके नए फीचर हैं, क्या mileage है, क्या टॉप स्पीड है और क्या on road price है। तो दोस्तों, video को बिल्कुल भी स्किप मत करना, video से लास्ट तक जुड़े रहना, वरना video बिल्कुल आपकी समझ में नहीं आएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूँगा इसके फ्रंट लुक से। तो इसके फ्रंट पे आपको ब्लैक कलर की व्हील सील की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है और दोनों ही साइड आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको एक नेम प्लेट ऑप्शन मिल जाता है और व्हील सील के दोनों तरफ आपको कुछ इस तरह के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं दोनों ही साइड। बात करें इसके हेडलाइट सेक्शन की, दोस्तों इसके यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती है और यहाँ नीचे आपको VI function projector LED headlight का सेटअप मिलता है, जो कि एक बार मैं इसको आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हो, लाइट ऑन हो चुकी है, आपको ऊपर एलईडी डीआरएल जली हुई मिल जाती है और नीचे आपको प्रोजेक्टर एलईडी लाइट मिलती है। दोस्तों, सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि इसका जो हाई बीम लो बीम का ऑप्शन है वो इसमें बहुत ही ज़्यादा फोकस के साथ आपको मिल जाता है, जो कि नाइट में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों, इसके हेडलाइट के नीचे आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। और बात करें इसके मडगाटर की, ब्लू कलर के साथ फुल्ली फाइबर बॉडी का आपको यहाँ मडगाटर देखने को मिल जाता है। और इसके सस्पेंशन पर आपको फाइबर की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है, जो कि लीकेज होने से बचाती है। और यहाँ पर आपको दोनों तरफ रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और एबीएस का स्टिकर मिल जाता है। और 31 इंच के यहाँ पर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं, 260 एम एम की डिस्क मिल जाती है एबी के साथ। अब बात करें इसके टायर की, जहाँ पर अस्सी सौ सत्रह का ट्यूबलेस टायर मिलता है और 17 इंच के ग्रे कलर के येलो व्हील मिल जाते हैं, जिसपे ब्लू कलर की लाइनिंग की कुछ फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों, अब मैं बात करने वाला हूं इसके साइड प्रोफाइल लुक की। तो दोस्तों, यहां पर आपको स्पोर्ट्स लुक देखने को मिल जाता है और डुअल टोन कलर देखने को मिलता है। दोस्तों, चलते हैं फ्यूल टैंक की तरफ। तो इसके फ्यूल टैंक पर आपको पल्सर का थ्री डी में लोगो देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो। और यहाँ कुछ इस तरह के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं इसके फ्यूल टैंक पर। और दोस्तों, बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो यहाँ पर आपको 14 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है और यहाँ आपको फ्यूल टैंक कैप मिल जाता है। और इसके हैंडल बार के नीचे आपको यूएसबी चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों, अब दोस्तों बात करेंगे इसके हैंडल बार की। तो दोस्तों, इसका जो हैंडल बार है काफ़ी यूनिक लुक के साथ देखने को मिल जाता है। और इसके हैंडल बार के दोनों तरफ आपको यहाँ पर साइड मिरर देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी यूनिक लुक के साथ दिए गए हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे इसके मीटर की। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मीट फुल्ली डिजिटल मीटर मिलता है, जिसमें ऑरेंज कलर की लाइट मिल जाती है, neutral gear, turn indicator, ABS, RPM limit और यहाँ आपको फ्यूल वार्निंग, रियल mileage और क्लॉक और यहाँ किलोमीटर स्पीडोमीटर और यहाँ पर चेक इंजन और लो बैटरी का ऑप्शन देखने को मिलता है। अब मैं बात करूँगा इसके स्विचेस की। दोस्तों, चलते हैं स्विचेस की तरफ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाता है एक पासिंग का स्विच, जो कि आपको हाई बीम लो बीम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ आपको मिल जाता है अपर डिपर और नीचे आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब चलते हैं दोस्तों दूसरी तरफ। तो यहाँ पर आपको रेड कलर का इंजन के ऑन ऑफ का स्विच मिलता है और नीचे सेल्फ स्टार्ट का, जो कि एक बार मैं इसके साउंड को आपको चेकआउट करा देता हूँ।
तो दोस्तों आपको इसका साउंड कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इंजन को यहाँ से करता हूँ ऑफ और बात करेंगे इसकी कंफर्टेबल सीट की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत ही सॉफ्ट और कंफर्टेबल सीट मिल जाती है राइडर और बैक प्लेन के लिए। 790 mm की सीट हाइट मिल जाती है और पीछे आपको यहाँ पर बैक प्लेन के लिए पकड़ने के लिए एक स्टैंड मिल जाता है। और इसके सीट काउल के नीचे आपको वाइट कलर की लाइनिंग के साथ P150 का स्टिकर देखने को मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे हो काफ़ी लंबा पार्ट दिया गया है। और यहाँ पर साइड बॉडी पैनल पर कुछ इस टाइप की फिनिशिंग आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ आपको बैक फुटरेस्ट मिल जाता है दोस्तों। और यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अब बात करेंगे इसके इंजन की। दोस्तों एक सौ उनचास पॉइंट अड़सठ सीसी का इंजन मिलता है, जो कि चौदह पॉइंट पाँच पी एस की पावर पैदा करता है पचासी आर पी एम पर, तेरह पॉइंट पाँच का टॉर्क पैदा करता है छः हज़ार आर पी एम पर, जो कि पैंतालीस किलोमीटर प्रति लीटर का mileage देता है। एक सौ दस से एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे की आपको स्पीड मिल जाती है। और नीचे आपको फुटरेस्ट और यहाँ आपको ब्रेक पैड मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और दोस्तों चलें आगे, तो दोस्तों आगे आपको एक कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का लेग गार्ड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको सिंगल हॉर्न मिलता है दोस्तों। और यहाँ पर इसकी इंजन की सेफ्टी के लिए यहाँ पर कुछ फाइबर के पार्ट्स देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। और बात करें इसके एग्जॉस्ट की, तो दोस्तों यहाँ पर इसका एग्जॉस्ट है वो आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट मिल जाता है। और यहाँ पर आपको 130 एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो। और बात करें इसके टायर की, तो दोस्तों यहाँ पर सीएट कंपनी का टायर मिलता है। और बात करें इसके टायर की मोटाई की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको सौ नब्बे सत्रह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। सत्रह इंच की एलो व्हील मिल जाती है, जिसपे ब्लू कलर की थोड़ी सी लाइन की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसके बैक साइड की। तो दोस्तों बैक साइड में आपको जो टेल लाइट मिलती है आपको वही पुराने वाले लुक में टेल लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको बहुत ही फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं और एक रिफ्लेक्टर और नेम प्लेट ऑप्शन देखने को मिलता है। और अब आते हैं दोस्तों रियर साइड की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सीट काउल के नीचे P150 का स्टिकर देखने को मिल जाता है वाइट कलर की लाइनिंग के साथ। और यहाँ आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का लेडीज सेफ्टी के लिए एक सर्टिफिकेट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है फुटरेस्ट। और साइड बॉडी पैनल पर तो वही आपको वही फिनिशिंग देखने को मिल जाती है जो कि दूसरी साइड मैंने भी आपको दिखाई थी। तो दोस्तों अब आते हैं इसके चेन सेट की तरफ। तो दोस्तों इसका जो चेन सेट है वो आपको फुल्ली ओपनली चेन सेट मिल जाता है। और यहाँ आपको एक वार्निंग स्टिकर देखने को मिल जाता है जो कि बैक प्लेन को बिठाने के बाद आपको पिछले वाले टायर में कितनी हवा रखनी है। अब बात करेंगे दोस्तों इसके साइड स्टैंड की। तो दोस्तों यहाँ पर जो साइड स्टैंड मिलता है आपको इंजन कट ऑफ सेंसर वाला साइड स्टैंड मिल जाता है। और यहाँ मिल जाता है एक एडजस्टेबल फुट रेस्ट। और यहाँ आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है जो कि स्टिकरिंग के साथ देखने को मिलता है, जो कि पंजे से ही निकाला और डाला जाता है। और इसके इंजन पर आपको बजाज का स्टिकर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसकी कीमत की। तो दोस्तों इसकी एक्स शोरूम कीमत है एक लाख सत्तर हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये। ऑन रोड कीमत इसकी एक लाख चालीस हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये है।
दोस्तों, अगर इस बाइक को आप परचेज़ करना चाहते हो तो दिए गए address से इस बाइक को आप परचेज़ कर सकते हो। अगर आपने अभी तक Sachin M T R YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और video अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर देना।